नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 6 अक्टूबर 2023 के एडिटोरियल और करंट अफेयर्स एनालिसिस में आपका स्वागत है। आठ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में आज की पर्टिकुलर वीडियो में आपसे बात होगी। उसके साथ साथ दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप में आज की डेट से क्विजेस भी अपलोड होना शुरू हो गए हैं। उसके साथ करंट अफेयर्स की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन पैराग्राफ के फॉर्म में कंसाइज मैनर में ऑलरेडी टेलीग्राम में अपलोड हो चुकी है। और उसके साथ साथ ये जो पीडीएफ है करंट अफेयर्स लेक्चर्स की, ये तो टेलीग्राम ग्रुप में सुबह की सुबह आपको मिली जाती है। तो टेलीग्राम ग्रुप में आपकी पढ़ाई से रिलेटेड बहुत सारे फ्री रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, तो टेलीग्राम ग्रुप याद से ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पे सर्च मारिए Harshit Dwivedi वीडियोस या Harshit Dwivedi Education, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। लगभग ऑलमोस्ट इसमें साठ हजार सब्सक्राइबर हो चुके हैं, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं और ओवरऑल मुझे फॉलो कर सकते हैं। लेटेस्ट पढ़ाई की अपडेट आपको वहां पे मिल जाएंगी। साथ साथ ये पीडीएफ आपको मेरी website W W W dot Harshit Dwivedi dot com पे मिल जाएगी। मेरी ऐप Harshit Dwivedi Education के स्टोर सेक्शन में, और ये ऐप आपको एंड्रॉयड आईओएस दोनों पे मिलेगी, वहां पे भी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। चलिए एडिटोरियल को स्टार्ट करते हैं। जो पहला एडिटोरियल मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा वो है केमिस्ट्री नोबेल प्राइज को लेके, ठीक है ना। नोबेल प्राइज का टाइम आ चुका है दोस्तों। फिजिक्स नोबेल प्राइज के बारे में हमने डिस्कस किया, अब केमिस्ट्री नोबेल प्राइज के बारे में डिस्कस करते हैं। आज लिटरेचर का नोबेल प्राइज भी अनाउंस हो गया है, उसको भी हम यहाँ डिस्कस करेंगे। तो भाई देखिए, अगर आपको किसी बस में ट्रेवल करना एंजॉयबल लगता है, कब एंजॉयबल लगेगा भाई? बस एसी हो, थोड़ी बड़ी हो, उसमें कम लोग हों। अगर एसी नहीं है तो भाई ठंडी ठंडी सी हवा चली, जैसे कि कभी पहाड़ों में ट्रेवल करो आप नॉन एसी बस में, पहले मैं जाता था तो उसमें क्या हुआ कि ठंडी ठंडी सी हवा आती, बड़ा अच्छा सा लगता है, ठीक है ना। मतलब इतनी भी ठंडी ना हो कि आप जलाने लगो और आपको शीशे बंद करने पड़ जाएं। मतलब अगर सुहावना मौसम है, भीड़ नहीं है बस के अंदर, आप आराम से बैठे हो, कोई धक्का मुक्की नहीं है, तो आपको अच्छा लगेगा बस के अंदर बैठना। वहीं पे अगर आप किसी ऐसी बस में चढ़ जाओ तो बिल्कुल खतरनाक, बिल्कुल जैम पैक्ड बस हो, भीड़ हो और भैया लोग इधर उधर धक्का मुक्की कर रहे हो, खड़े होने की जगह नहीं है, तो आपको ऑब्वियसली बात है मजा नहीं आएगा। तो वो एक्सपीरियंस आपके लिए इरिटेबल हो जाएगा। तो उसी बस के अंदर एक कंडीशन में आपका एक्सपीरियंस अलग होगा, आपका रिस्पॉन्स अलग होगा, और दूसरी कंडीशन में आपका रिस्पॉन्स अलग होगा। पहले कंडीशन में आप आराम से सुकून दिमाग से बैठे होगे, दूसरी कंडीशन में हो सकता है धक्का मुक्की में बगल वाले से कहा सुनी हो जाएगी, क्या क्यों धक्का मार रहा है ये वो, हो जाता है ना कभी कभी भीड़ वाले इलाकों में। तो इस बार का जो 2023 का नोबेल प्राइज है ना केमिस्ट्री में, वो तीन ऐसे लोगों को दिया हुआ है, दिया गया है जिन्होंने क्वांटम डॉट्स को डिस्कवर किया है और रिफाइन किया है, और ये पता करने की कोशिश की है कि क्लोज्ड डेंसली पैक्ड सेटिंग्स में एटम्स और उन एटम्स के जो सब पार्टिकल्स होते हैं वो किस प्रकार से रिएक्ट करते हैं। देखिए जो क्वांटम डॉट्स होते हैं ना, वो आप कह लो बहुत ही एक्सट्रीमली स्मॉल क्रिस्टल्स होते हैं, फ्यू नैनोमीटर्स वाइड होते हैं। एक क्वांटम डॉट में फ्यू थाउजेंड एटम्स होते हैं। एक सिंगल ड्रॉपलेट ऑफ वाटर में आप कह सकते हो कि सेक्सटिलियन नंबर ऑफ एटम्स होंगे।
अब सेक्सटिलियन एक ऐसी क्वांटिटी है जो कि जल्दी आपने सुनी नहीं होगी, ओके। लेकिन अगर आप सेक्सटिलियन की बात करो तो 10 टू द पावर 21, मतलब एक ड्रॉप ऑफ वाटर में 10 to the power 21 number of atoms होते हैं। और ये जो क्वांटम डॉट है उसमें आप कह लो कि मुश्किल से हजार एटम्स होते हैं। तो अब आप इस बात को समझ सकते हो कि 10 टू द पावर 21 एटम्स में और 10 टू द पावर 3 एटम्स में जमीन आसमान का फर्क है। तो अपने आप में क्वांटम डॉट बहुत ज्यादा छोटा होता है। क्वांटम डॉट में एटम्स एक बहुत सारी छोटी जगह में हजार एटम्स आप कह लो कंसोलिडेटेड होंगे, और अब ये एटम्स इतनी छोटी जगह में कंसोलिडेटेड होंगे तो इनके जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो भी एक दूसरे के बहुत पास होंगे। तो इस सेटिंग में जो लॉ होता है क्वांटम मैकेनिक्स का, वो क्वांटम डॉट्स के बिहेवियर को डिस्क्राइब करता है। जो पूरा का पूरा डॉट है ना, वो मिमिक कर सकता है बिहेवियर ऑफ एटम को, ठीक है। इन डॉट्स की बात करें तो इन डॉट्स की कुछ और फेमस प्रॉपर्टीज भी होती है, जैसे कि अगर आप डॉट के ऊपर एक लाइट मारोगे तो ये लाइट को अब्सॉर्ब करेगा और री एमिट करेगा एक अलग फ्रीक्वेंसी पे। अब ओवरऑल वो डॉट किस पर्टिकुलर कंडीशन में है ये भी ये डिसाइड करता है कि वो किस लेवल पे उस पर्टिकुलर लाइट को री एमिट करेगा और किस फ्रीक्वेंसी में रिमिट करेगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर डॉट छोटा है, स्मॉलर डॉट है, तो वो एमिट करेगा लाइट ऑफ हायर फ्रीक्वेंसी जो कि ब्लू होगी, और अगर वो डॉट बड़ा है तो वो एमिट करेगा लाइट ऑफ लोअर फ्रीक्वेंसी। समझ गए बात को? एक क्वांटम डॉट जो किसी पर्टिकुलर मटेरियल का बना हुआ है, ठीक है ना, और दूसरा क्वांटम डॉट जो कि उसी मटेरियल का बना हुआ है बट दोनों के साइजेस में डिफरेंस है, अगर आप उनके ऊपर लाइट मारेंगे तो लाइट के रिफ्लेक्शन में कुछ चेंजेस आ जाएंगे, कुछ वेरिएबिलिटीज आ जाएंगी, रिस्पॉन्ड करेंगे ये डिफरेंटली। पॉइंट समझ में आ रहा है आपको? तो बेसिकली क्वांटम डॉट के साइज पे डिपेंड करेगा कि जब आप उस पर लाइट मार रहे हो वो कितनी लाइट रीमिट करेगा और कौन सी फ्रीक्वेंसी में लाइट को रीमिट करेगा। क्वांटम डॉट्स के बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं ट्रांजिस्टर्स में, लेजर्स में, मेडिकल इमेजिंग में, क्वांटम कंप्यूटिंग में। 1981 में एलेक्सेई इकमोव, ये सोवियत यूनियन के लिए काम कर रहे थे, इन्होंने सिंथेसाइज किया पहली बार क्वांटम डॉट्स को फ्रोजन इनसाइड ग्लास। दो साल बाद लुइस ब्रूस ने सिंथेसाइज किया क्वांटम डॉट्स को यूएस में सॉल्यूशन के अंदर और उनकी क्वांटम फिजिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर काम किया। उसके बाद मोंगी बावेंडी, जिनका काम है क्वांटम डॉट्स के ऊपर as a student under doctor Bruce, उन्होंने भी एक तरीका निकाला जिससे क्वांटम डॉट्स को हाई क्वालिटी का बनाया जा सकता है और रिलायबल वे में बनाया जा सकता है 1993 में, और इसीलिए इन तीनों ने यहाँ पे इस अवार्ड को शेयर किया है, एलेक्सेई एकिमोव, लुइस ब्रॉस और उसके साथ साथ मोंगी बावेंडी। तो आप कह सकते हो कि अपनी टेक्निकल सोफिस्टिकेशन के लिए इस साइंटिफिक डिस्कवरी को बहुत ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव माना जा सकता है। क्वांटम डॉट्स एक ऐसी ही डिस्कवरी है यहाँ पे, इसके लिए स्पेशलाइज्ड नॉलेज चाहिए क्वांटम मैकेनिक्स की, और इतनी स्पेशलाइज्ड नॉलेज चाहिए कि मेरे आपके जैसे जो जर्नलिस्टिक दिमाग के लोग हैं वो प्रॉपर तरीके से इसको समझ नहीं सकते, ठीक है ना। इन क्वांटम डॉट्स की मदद से एलईडी स्क्रीन्स इन लाइट्स को, मतलब ये जो क्वांटम डॉट से रिफ्लेक्टेड लाइट है वो एलईडी स्क्रीन्स को लाइटन कर सकती है, ट्यूमर्स को पॉइंट आउट कर सकती है। उसके बाद ग्रीन लाइट फेंक रही है, रेड लाइट फेंक रही है, ब्लू लाइट फेंक रही है, इससे ओवरऑल आपको उस पर्टिकुलर मैटर की प्रॉपर्टी, कंडीशन की सिचुएशंस के बारे में पता चलेगा। फिर भाई डायबिटीज एक टिकिंग बॉम्ब है।
देखिए यहाँ पे डायबिटीज से एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स के बारे में बताया जा रहा है। जून 2023 में एक स्टडी कंडक्ट की गई मद्रास डायबिटीज रिसर्च फाउंडेशन के द्वारा। दोस्तों यहाँ पे मैं थोड़ा सा जोड़ रोक के आपको अपने मेंटरशिप प्रोग्राम के बारे में बताना चाहूँगा। आप चाहें दोस्तों तो ये मेंटरशिप प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। मेंटरशिप प्रोग्राम में आपके लिए रेगुलर बेसिस पे वीडियोस अपलोड हो रही हैं। चूंकि ये प्रोग्राम थोड़ा लंबा है और वीडियोस को बनाने में टाइम लग रहा है, मैंने बहुत से इसमें प्लान्स बना रखे हैं, जैसे कि प्रीलिम्स का अभी क्या वर्ल्ड हिस्ट्री की वीडियोस आनी शुरू हुई हैं, दो ही वीडियोस अपलोड हुई हैं। एथिक्स का कोर्स पूरा कंप्लीट हो चुका है। करंट की अफेयर्स की वीडियो मेंस की डेली की बेसिस पे आपको मिल रही है। दो तीन पॉइंट्स हैं जहां पे स्टूडेंट्स का व्यू पॉइंट था कि सर प्रीलिम्स की वीडियोस, तो प्रीलिम्स की वीडियो बहुत कंसोलिडेटेड तरीके से स्पीड में अपलोड होना शुरू हो जाएंगी कुछ दिनों में। और उसके साथ साथ मैं कोशिश कर रहा हूं कि सी सेट का भी कुछ आपके लिए जुगाड़ करके लेके आऊं, ठीक है ना। तो कुल मिला के इस कोर्स को मैं काफी कॉम्प्रिहेंसिव और होलिस्टिक बनाने की कोशिश कर रहा हूं। जितने आप इसमें पैसे स्पेंड करेंगे उससे बहुत ज्यादा रिटर्न आपको इस कोर्स की पढ़ाई में मिल जाएगा। हाँ, ये सब कोर्स में मैंने लाइव वीडियोस नहीं रखी हैं, क्योंकि देखिए सीधी बात है, लाइव वीडियोस के अंदर अगर मैं रखता भी हूं तो मैं आपको पढ़ाऊंगा और पढ़ाते वक्त ऑब्वियस सी बात है आपके जवाबों का मैं जवाब नहीं दे पाऊंगा। रीजन बीइंग मेरा पढ़ाने पे ध्यान होगा, एक सेट कोर्स में मुझे वो वीडियो लेक्चर खत्म करना है। तो चाहे लाइव लेक्चर हो चाहे रिकॉर्डेड लेक्चर हो, वो बस कहने को अलग होता है कि हाँ एक सेट टाइम पे आपकी क्लास हो रही है, वो चीज नहीं है यहाँ पे। लेकिन रिकॉर्डेड वीडियोस आपको डेली के बेसिस पे मिल रही हैं, आप देख ही रहे होंगे कंटेंट सेक्शन में। कंटेंट सेक्शन अच्छा खासा आ चुका है, hundreds of videos already upload हो चुकी है। मेरे हिसाब से 2000, 2500, 3000 तक वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं जब तक ओवरऑल ये कोर्स खत्म होगा। तो आप प्रॉपर तरीके से चाहें तो इस कोर्स को फॉलो कर सकते हैं, it is definitely useful for you. चलिए वापस आ जाते हैं ये डायबिटीज वाले टिकिंग बॉम्ब के ऊपर। तो भाई एक स्टडी कंडक्ट की गई है मद्रास डायबिटीज रिसर्च फाउंडेशन के द्वारा in collaboration with Indian Council of Medical Research जून 2023 में। यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने यह रिवील किया है कि 11.4% जो इंडियन पॉपुलेशन है और 10.13% जो करोड़ लोग हैं, मतलब 11.4% ऑफ इंडियन पॉपुलेशन, लगभग 10.13 करोड़ लोग डायबिटीज के साथ लड़ रहे हैं। 15.3% ऑफ द पॉपुलेशन जो कि लगभग 13.6 करोड़ लोग हैं वो प्री डायबिटीज से सफर कर रहे हैं और लगभग 28.6% आबादी ओबीज है। और जब आपके अंदर मोटापा होता है, आपका बीएमआई मेजर हिला हुआ है, उसके साथ साथ बीमारियां एसोसिएटेड होती हैं, कार्डियोवैस्कुलर बीमारियां एसोसिएटेड होती हैं, नॉन कम्युनिकेबल बीमारियां जैसे कि ब्लड प्रेशर, डायबिटीज वगैरह एसोसिएटेड होते हैं। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से एक मेजर रीजन क्या है इस पर्टिकुलर डायबिटीज का या फिर कह लो ओबेसिटी का, तो वो है consumption of unhealthy ultra processed foods and beverages. आज की डेट में इस प्रकार के अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड्स और बेवरेजेस को बहुत तेजी से मार्केट किया जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल चिप्स के पैकेट आते हैं, फॉर एग्जाम्पल बर्गर हो गया, बड़े बड़े बर्गर चेन्स के, पिज्जा हो गया, ये सब क्या है? ये सब अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड्स हैं और इनके साथ बेवरेजेस मिलती हैं। भाई आपने सोडा मंगा लिया, वर्जिन मोजितो मंगा लिया, ये सब क्या है? ये बेवरेजेस हैं।
तो ये भाई आपकी ट्रेडिशनल ट्रेडिशनल डाइट क्या है भाई? नॉर्मल दाल चावल रोटी। तो दाल चावल रोटी एकदम शुद्ध आप खा रहे हो तो भाई आपकी सेहत को कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन अब उसकी जगह बर्गर खा रहे हो, पिज्जा खा रहे हो, तो भाई प्रॉब्लम है, ठीक है ना भाई। तो इस फूड में carbonated drinks, instant cereals, chips, fruit flavour drinks, instant noodles, cookies, ice cream, bakery products, energy bar, sweetened yogurts, pizzas, products, meat products, ठीक है ना, पाउडर्ड इन्फेंट फार्मूलाज, ये सब चीजें कहीं ना कहीं प्रॉब्लम करती हैं। तो एविडेंस दिखाता है कि जो diet in ultra processed foods में हैवी होती है, उसमें शुगर भी ज्यादा है, फैट भी ज्यादा है, सॉल्ट भी ज्यादा है, डायबिटीज होने का भी डर है, ब्लड प्रेशर होने का भी डर है। अगर आप 10% इंक्रीज करते हो in consumption of ultra processed food एक दिन में, तो 15% ज्यादा चांस होंगे आपके टाइप 2 डायबिटीज को कॉन्ट्रैक्ट करने के। जब फूड अल्ट्रा प्रोसेस्ड होता है, इसके स्ट्रक्चर में कॉस्मेटिक एडिटिव्स, कलर्स और फ्लेवर्स ज्यादा होते हैं जो कि आपकी सेहत को नुकसान पहुंचाते हैं। इससे आप खाते ज्यादा हो, वजन भी ज्यादा पाते हो और आपके डायबिटीज को कॉन्ट्रैक्ट करने का जो रिस्क है वो भी यहाँ पे बढ़ जाता है। और ओबेसिटीज और डायबिटीज दो ऐसी प्रॉब्लम है जो हार्ट डिजीज लेके आती है, कार्डियोवैस्कुलर प्रॉब्लम लेके आती है। तो अगर आप अल्ट्रा प्रोसेस फूड दिन में ज्यादा खा रहे हो तो आपके कार्डियोवैस्कुलर डिजीज होने के चांसेस ज्यादा हैं। जो एक दिन में 4 से ज्यादा सर्विंग्स ले रहा है अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड की, उसके कार्डियोवैस्कुलर डिजीज होने के चांसेस उस इंसान से जो कि एक दिन में 2 तक अल्ट्रा प्रोसेस फूड्स का इंटेक कर रहा है उससे ज्यादा है। तो जितना ज्यादा आप अल्ट्रा प्रोसेस फूड को कंज्यूम करोगे उतना ही ज्यादा कार्डियोवैस्कुलर यानी हार्ट प्रॉब्लम होने के चांस है। ये भी रिपोर्ट किया गया कि जो शुगर स्वीटेंड बेवरेजेस बेची जाती हैं पिछले 20 साल में कम हुई है डेवलप्ड कंट्रीज में। तो हाई इनकम कंट्रीज में, डेवलप्ड कंट्रीज में कहीं ना कहीं लोग पढ़े लिखे हैं, उनको हेल्दी खाना खाने के बेनिफिट्स दिख चुके हैं। अक्सर कर आपको फॉरेन कंट्रीज में ब्रेकफास्ट में सैलड वगैरह चीजें मिलेंगी, फ्राइड चीजें वो लोग ज्यादा खाते नहीं, नेचुरल चीजें ज्यादा खाते हैं। तो अब क्या है कि ये जो फूड प्रोसेसिंग वाली कंट्री कंपनीज है ना, वो क्या कर रही है, वो टारगेट कर रही है लो और मिडिल इनकम कंट्रीज को। इंडिया एक प्लेग्राउंड है फूड इंडस्ट्री का भाई। बिलियंस ऑफ रुपीज मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग में खत्म किए जाते हैं ultra process foods and beverages में, और ठीक है ना, और इनके बेचने वाले प्लेटफॉर्म जोमेटो स्विगी भी कम नहीं है, ठीक है ना। <laughs> मैं तो मेरे फोन में जोमेटो है भैया, मुझे मैसेज आते रहते हैं, वो जो पुश नोटिफिकेशंस आते हैं ना कि भाई the pizza is calling you, ठीक है ना। मैं रात में कभी 2 बजे 3 बजे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो late night cravings, order pizza, hundred rupees discount. तो इस टाइप से लोगों को ये अपनी तरफ खींचते हैं कि आप प्रोसेस फूड खाओ। अच्छा, मैं पहले बहुत खाता था जिसके विजिबल इंपैक्ट्स मेरी हेल्थ पे भी नजर आए, तो मैंने भैया थोड़ा खाना वाना बंद किया। मैंने कहा भैया निपट लेंगे अगर ये खाते रहे तो। तो बेसिकली जो फूड इंडस्ट्री होती है ना, वो ब्लेम करती है लोगों को अपनी बुरी चॉइसेस के लिए कि भैया लोग उल्टा सीधा खा रहे हैं, हम क्या करें। लेकिन कहीं ना कहीं जो माहौल चारों तरफ बना के रखा गया है ये भी रिस्पॉन्सिबल है। अरे भाई, आपको लोगों को बताना पड़ेगा कि आप क्या खाओ क्या ना खाओ, नहीं तो उनके अंदर अवेयरनेस कैसी आएगी जब तक बड़े बूढ़े अपने बच्चों को नहीं बताएंगे कि बेटा शुद्ध खाओ, हेल्दी खाओ, जब तक ओवरऑल इन्वायरमेंट में इस प्रकार के एडवर्टीजमेंट नहीं होंगे कि ये चीज शुद्ध है, ये चीज अशुद्ध है। अब ओवरऑल बर्गर और पिज्जा जैसी चीजों को कम कैलोरी पे नाम के हेल्दी दिखा के बेचा जाए, अब ये तो उल्लू बनाने की बेइंतहा हो गई, समझ गए बात को।
जो चिल्ड्रंस हैं उनको कार्टून कैरेक्टर्स के प्रति एक्सपोज किया गया है। इंसेंटिव्स और गिफ्ट्स की बात की जाती है, सेलिब्रिटी एंडोर्समेंट करते हैं, तो इससे क्या है कंजम्पशन डिसीजंस। आप किसी पिज्जा ब्रांड का अगर कोई सेलिब्रिटी एंडोर्स कर रहा है, किसी बेवरेज ब्रांड का अगर मान लीजिए कोई बड़ी सेलिब्रिटी कैटरीना कैफ एंडोर्समेंट कर रही है, तो लोग ऑब्वियसली बात है उनको पियेंगे। तो शुगर स्वीटेंड बेवरेजेस हैं, ये मेजर सोर्स हो गई आज की डेट में शुगर का डाइट्स में, और ये लोगों को टाइप टू डायबिटीज की तरफ लेके जा रही है। तो पॉलिसी और रेगुलेटरी एक्शंस वारंटेड है। फूड इंडस्ट्री किसी भी प्रकार का रिस्ट्रिक्शन नहीं चाहती मार्केटिंग पे, और आथर यहाँ पे इसी प्रकार के रिस्ट्रिक्शंस की बात कर रहा है। ऑथर बोल रहा है कि सरकार ऐसी रेगुलेटरी पॉलिसीज लेके आए जिसके चलते ये जो अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड और बेवरेजेस मार्केट में बेची जा रही हैं, इसकी बुरी आप कह लो आउटकम्स के बारे में लोगों को पता चले। अब क्या कभी इनको बेचने वाले लोग ये चाहेंगे? ये बेचने वाले लोग अपनी पूरी ताकत लगा देंगे पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स के ऊपर कि ईट राइट मूवमेंट फेल हो जाए, नहीं तो फिर इनके अल्ट्रा प्रोसेस्ड प्रोडक्ट्स और बेवरेजेस बिकेंगे ही नहीं। फसाई ने बताया कि लैक लेस्टर रिस्पॉन्स है इस क्राइसिस का। डोमिनेटिंग रोल है फूड इंडस्ट्री का फ्रंट ऑफ पैकेज लेबलिंग में। उस फ्रंट ऑफ पैकेज लेबलिंग में अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड को हेल्दी बना के बेचते हैं ये लोग। Junk food, ultra process food लोग हेल्दी समझ के खाते हैं कि हाँ भाई ये हेल्दी है। इसको सेफगार्ड करने का एक ही तरीका है कि सरकार यहाँ पे मैनिपुलेटिव स्ट्रेटजीज को रोके। एक लीगल फ्रेमवर्क यहाँ बनाने की जरूरत है, जरूरत पड़े तो ऑर्डिनेंस के थ्रू भी लीगल फ्रेमवर्क लेके आ सकते हो, क्योंकि ये एक अर्जेंट नेसेसिटी है कि भाई consumption of ultra process food से पहले उसकी ऑन पैकेट लेबलिंग क्या होनी चाहिए, तो लेबलिंग पे प्रॉपर तरीके से लोगों को पता चले कि हाँ भाई ये अनहेल्दी चीज है, इसको खा के आपको प्रॉब्लम हो सकती है। अब के एफ सी और पिज्जा हट और आपके लोग मैकडोनल्ड्स वाला बोलेगा कि अगर हम अपने बर्गर के पैकेट पे अनहेल्दी लिख देंगे तो कौन खरीदेगा, तो वो तो पूरी तरीके से सरकार से लड़ जाएंगे। लेकिन अगर आप देखो तो दुनिया भर में साउथ अफ्रीका, नॉर्वे और मैक्सिको की सरकारों ने सिमिलर एक्शंस लिए हैं। फूड और बेवरेजेस के ऊपर उनको कंज्यूम करने के क्या नुकसान है उनके बारे में लोगों को पता होना चाहिए। अब वैसे तो देखो दोस्तों, तो थम्स अप की बोतल आती है, जो कैन आती है, कोका कोला के कैन, इन सब के कैनों के ऊपर कहीं ना कहीं इनका शुगर कंटेंट लिखा होता है। कौन पढ़ता है उसको यार, किसको पढ़ी है टेक्निकल डिटेल्स पढ़ने की? हाँ, उसके ऊपर आप अनहेल्दी फील्ड फूड का एक लेबल लगा दोगे या ड्रिंक का एक लेबल लगा दोगे, तब डेफिनेटली दस बार लोग सोच जाएंगे, बट वो ये बेचने वाले लगने नहीं देंगे। समझ गए आप बात को। इन्फेंट फूड में भी बवाल शुरू हुआ था, लेकिन इसको रोका गया। Infant milk substitute feeding bottles and infant food act के थ्रू। तो एक ऐसा ही एक्ट जो एडल्ट्स फूड और बेवरेजेस कंज्यूम कर रहे हैं उसके रिस्पेक्ट में भी लेके हमें आना चाहिए, ठीक है ना भाई। तो ये सारी बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही हैं। आगे चलते हैं, मेंटरशिप कोर्स के बारे में आपको बता चुका हूं, आप चाहें तो एक बार चेकआउट कर सकते हैं, आउट कर सकते हैं। चलिए भाई, आज की करंट अफेयर्स का पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक, नॉर्वे के जॉन फॉसे को मिला है नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर। ये नॉर्वे के जॉन फॉसे चौसठ साल के हैं, इनके प्लेस को दुनिया भर में प्ले किया जाता है। कंटेम्प्रेरी प्ले राइट फील्ड में देखिए, इंडिया के अंदर मुंबई और कोलकाता जैसे शहरों में आपको मिलेगा अगर कभी आप फॉरेन जाते हो, जैसे कि जब मैं लंदन गया था तो लंदन में, सेंट्रल लंदन में आपको बहुत सारे थिएटर्स मिल जाएंगे। इन थिएटर्स में लिटरली प्लेस चलाए जाते हैं और इनकी टिकट तगड़ी होती है। तो लंदन वैसे ही महंगा है, ऊपर से वहां पे मतलब मेरा तो मन किया प्ले देखने का, पर मैंने देखा तीस पैंतीस हजार की टिकट है तो मैंने अपना प्लान कैंसिल कर दिया। मैंने कहा यार प्ले के लिए कौन तीस पैंतीस हजार रुपए देगा। फिर बाद में लोगों ने मुझे बताया कि बहुत अच्छा है, खर्च कर सकते थे, बट फिर भी मेरा इकोनॉमिक लॉजिक मुझे नहीं अलाउ कर रहा था कि मैं तीस पैंतीस हजार रुपए प्ले के लिए खर्च करूं। बट फिर भी कहीं ना कहीं इन प्लेस की बहुत वैल्यू है, समझ गए। हमारे इंडिया में क्या है कि एंटरटेनमेंट का मतलब क्या है कि हाँ भाई मूवी देख ली जाके, लेकिन मूवी से पहले ड्रामा, थिएटर, प्लेज मैटर करते हैं। अब मुंबई में अगर आप हो तो मुंबई में रेगुलरली प्ले होते हैं, ठीक है ना, दिल्ली में हो गया, कोलकाता में हो गया, लेकिन जो सबर्बन शहर है, छोटे मोटे शहर है, फिरोजाबाद हो गया आपका, you know, Muzaffarpur Bihar हो गया, वहां पे प्लेस उतनी क्वांटिटी में नहीं होते, होते हैं बट बहुत कम होते हैं, उतना अच्छा प्लेटफॉर्म डेवलप नहीं है। तो वेस्टर्न कंट्रीज में आप जाओगे तो थिएटर फील्ड में प्लेस बहुत डेवलप है और दुनिया भर में जॉन फॉस के प्लेस प्ले किए जाते हैं और इसलिए इनको नोबेल प्राइज इन लिटरेचर दिया गया। तो स्वीडिश एकेडमी ने बोला है कि जो राइटर हैं इनको इनकी इनोवेटिव प्लेस और प्रोज, मतलब ये पोएम्स के लिए भी लिखते हैं, ये बेसिकली अनसेबल की वॉइस को रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब जो आप कह नहीं सकते हो शब्दों में वो कह देते हैं। जबरदस्त इनकी राइटिंग स्किल्स हैं। नॉर्वेजियन न्यू नॉर्थ लैंग्वेज में मिस्टर फोस ने अपने ओवरे लिख रखे हैं, मतलब प्लेज लिख रखे हैं, नॉवेल्स लिख रखे हैं, पोएट्री कलेक्शंस लिख रखे हैं, एसेज लिख रखे हैं, चिल्ड्रन बुक्स लिख रखी है और इनके बहुत सारे ट्रांसलेशंस भी अवेलेबल हैं अलग अलग भाषाओं में और इनके ट्रांसलेटेड प्लेज दुनिया भर में प्ले भी किए जाते हैं, उनकी ओपनिंग भी की जाती है। जैसे बोट हाउस नाम का प्ले है, मेलंकोली वन और टू, ये सब किसने लिखा है? ये सब लिखा है आपका नॉर्वे के जॉन फॉसे ने। याद रखिएगा बोट हाउस, मेलंकोली वन और टू, सेप्टोलॉजी, ये सब के ऑथर कौन है, किसी वन लाइनर में आपसे पूछा जा सकता है। जरूरी नहीं है आपसे वन लाइनर में ये पूछा जाए कि नोबेल प्राइज लिटरेचर किसको मिला, आपसे ये पूछा जा सकता है बोट हाउस किसने लिखा है, मेलंकोली वन और टू किसने लिखा है, सेप्टोलॉजी किसने लिखा है, तो याद रखिएगा जॉन फॉस ने लिखा है। ठीक है भाई, आगे चलते हैं। India looking to engage with the new Maldives government on all issues, says Ministry of External Affairs. भैया देखिए क्या है, मालदीव्स के प्रेसिडेंट इलेक्ट मिले इंडिया के हाई कमिश्नर से। हम बात कर रहे हैं मोहम्मद म्यूजोजो की। मोहम्मद म्यूजोजो भाई एमडी, ये पीपीएम पार्टी के हैं, ठीक है ना। तो बेसिकली ये यहाँ पे अभी के लिए मालदीव्स के प्रेसिडेंट बन गए हैं। अब इंडियन मिलिट्री पर्सनल्स को उन्होंने बोला है कि ये बाहर जाने को बोलेंगे। वैसे मैं बता दूं कोई बहुत बड़ी क्वांटिटी में इंडियन मिलिट्री पर्सनल्स नहीं है मालदीव्स के अंदर, लगभग पचहत्तर मिलिट्री पर्सनल्स इस समय पे मालदीव्स के अंदर प्लेस्ड है और बहुत सारे तो इसलिए प्लेस्ड हैं कि जो भी डिफेंस पोस्ट मालदीव्स के कोस्ट गार्ड को इंडिया ने दी थी उनको ट्रेनिंग वगैरह प्रोवाइड की जा सके। इनफैक्ट अगर आप देखो तो पहले ये मेयर थे मेल के, मेल मतलब कैपिटल है मालदीव्स की, अब ये प्रेसिडेंट बन गए हैं मोहम्मद सोली। इब्राहिम सोली को उन्होंने उन्नीस हजार वोट से हरा दिया है, आठ परसेंट के मार्जिन से यहाँ पे हरा दिया है। अब इंडिया के जो एम्बेसडर साहब हैं वो जाके मिले हैं किससे, यहाँ पे मोहम्मद मुइज़्ज़ू साहब से। मुन्नू महावर जी ये जाके मिले मोहम्मद मुइज़्ज़ू साहब से। प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा लिखा गया लेटर इन्होंने हैंडओवर किया मिस्टर मोहम्मद मुइज़्ज़ू को। और ओवरऑल इंडिया ने बोला कि हम पूरी तरीके से कोऑर्डिनेट करने की और कॉपरेट करने की कोशिश करेंगे किसके साथ, मालदीव्स की नई सरकार के साथ। इंडिया की स्ट्रॉन्ग मिलिट्री प्रेजेंस है इंडियन ओशन रीजन में। नेवल और एयरफोर्स पर्सनल्स इस समय पे मालदीव्स के आदू और लम्मू आइलैंड्स पे हैं 2013 में। नवंबर 2021 में मालदीव्स डिफेंस फोर्स को पार्लियामेंट्री कमेटी ने टोटल अठारह इंडियन मिलिट्री पोस्टर्स की पोस्टिंग के बारे में बताया। अभी के लिए कितने इंडियन मिलिट्री पर्सनल्स पोस्टेड है मालदीव्स में, इसका हमें आइडिया नहीं है, बट मैं आपको बता दूँ इन मिलिट्री पर्सनल्स की इंपॉर्टेंस मालदीव्स की खुद की सिक्योरिटी के लिए भी है। तो मैं आपको बता दूँ, पॉलिटिक्स करके इस बात को बोल के कि इंडिया आउट कैंपेन और बाहर की फॉरेन मिलिट्री हमारी धरती पे नहीं आनी चाहिए, जीत तो गए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इंडियन मिलिट्री से मिलने वाली ट्रेनिंग की इनको जरूरत है। तो let's see क्या बोलते हैं, हो सकता है हमारे मिलिट्री पर्सन को निकाल दें, हो सकता है कि थोड़ा डिले करें, हो सकता है कुछ बीच का अरेंजमेंट ढूंढा जाए, क्या होगा देखते हैं आगे। अमित शाह जी ने रिसेंटली यहाँ पे स्पीच देते हुए बोला है कि जो हमारी देश की टेरर एजेंसीज हैं उनको एक रुथलेस अप्रोच रखनी चाहिए किसके प्रति, टेररिज्म के प्रति। जी हाँ, टेररिज्म के प्रति तो देखो रुथलेस अप्रोच होनी, टेररिस्ट देश के लिए भाई कहीं ना कहीं नासूर है, उनको मार दो ज्यादा बेटर है। तो यूनिफॉर्म एंटी टेररिज्म स्ट्रक्चर, मैं उन टेररिस्ट की बात कर रहा हूं जो कि देश के ऊपर आतंकवादी हमला कहते हैं, उन टेररिज्म की नहीं जो पॉलिटिकल मोटिव्स के लिए किसी को टेररिस्ट बना देते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की लीडरशिप के अंदर एक यूनिफॉर्म टेररिज्म स्ट्रक्चर बनाने की बात हो रही है पूरी देश में। देखिए, टेररिज्म की बहुत सी एजेंसीज केंद्र की सरकार के अंदर काम करती है, ठीक है ना। इनको आप अलग-अलग तरीके से देख सकते हो, जैसे कि सीधे-सीधे एक्सटर्नल अटैक्स को रोकना हो, टेररिस्ट अटैक्स को रोकना हो, ठीक है ना भाई, तो रॉ है, नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है। फाइनेंशियल क्राइम को रोकना हो तो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट है, डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस है। इंटरनल आप कह लो इंटेलिजेंस के लिए इंटेलिजेंस ब्यूरो है, ठीक है भाई। तो ये सब चीजें हो गई, लेकिन कुछ एजेंसीज यहाँ पे राज्य की सरकार के अंदर भी काम करती है। ऐसा नहीं कि सारी टेररिस्ट एजेंसी केंद्र की सरकार के अंदर है, राज्य की सरकार की भी अपनी अपनी टेररिस्ट एजेंसी होती है। जैसे कि for example anti terrorist squad, ये राज्य के लेवल पे बनाया जा सकता है अलग अलग पर्पसेस के हिसाब से। माओइज्म के लड़ने के लिए, इंटेलिजेंस एक्टिविटीज के लिए छत्तीसगढ़ के अंदर अपनी खुद की टेररिस्ट एजेंसी है, मतलब टेररिज्म की काउंटर इंटेलिजेंस एजेंसी, ठीक है भाई। तो ओवरऑल इन एजेंसीज का जो स्ट्रक्चर है, जो हायरार्की है, वो यूनिफॉर्म होनी चाहिए और वो कहीं ना कहीं एनआईए के आप कह लो लीडरशिप के अंदर होनी चाहिए। और एक ऐसा डाटाबेस यहाँ पे हमको डेवलप करना पड़ेगा जिसके चलते इंफॉर्मेशन को बड़े आराम से एक्सचेंज किया जा सके। और इन टेररिस्ट एजेंसीज को आउट ऑफ द बॉक्स सोचना है, इनका जो एम्बिट है वो केवल इन्वेस्टिगेशन तक लिमिटेड नहीं होगा, out of the box measures लेके टेररिज्म को रोकना, ये इनका यहाँ पे काम है। फिर अपनी सरकार वगैरह की भी तारीफ कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दम पे डाटाबेस को खंगाल के टेररिस्टों को ढूंढना, उनको न्यूट्रलाइज करना, क्रिप्टो करेंसी, हवाला, टेरर फंडिंग के नेटवर्क्स को तोड़ना, ये सब यहाँ पे इनके टारगेट्स हैं।
फिर आगे भाई, India expanding censorship regime creating uneven playing field. Basically यहाँ पे एक रिपोर्ट की बात की गई है, एक रिपोर्ट रिलीज की गई है फ्रीडम हाउस वॉशिंगटन के द्वारा। कई बार ये एंटी इंडिया रिपोर्ट्स रिलीज करते हैं, जिसमें इनका ये बोलना है नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, ग्लोबल इंटरनेट फ्रीडम की बात करते हैं। इनका ये बोलना है कि दुनिया भर में इंटरनेट फ्रीडम लगातार तेरहवें साल है कि कम हो रही है। जो एनवायरनमेंट है ह्यूमन ऑनलाइन राइट्स का वो डिटेरिएट हो गया उनतीस कंट्री में, केवल बीस कंट्री में ऑनलाइन ह्यूमन राइट्स को एक गेन मिला है, बाकी कंट्रीज में कहीं ना कहीं कम हुआ है। सबसे अच्छा स्टेटस कहाँ है? आइसलैंड में टोटल स्कोर 94, यूके में 79, जर्मनी में 77, यूएस में 76, इंडिया कहीं ना कहीं 50 नंबर पे आता है, पाकिस्तान 25 नंबर पे आता है। तो बेसिकली यहाँ पे जो रिपोर्ट रिलीज की गई टाइटल है freedom on the net 2023 the repressive power of artificial intelligence. Basically यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करके ऑनलाइन फ्रीडम को सबवर्ट किया जा रहा है, कुछ ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। ये जो रिपोर्ट है जो कि तेरहवां एडिशन है annual study of human rights का ऑनलाइन, यहाँ पे जो डेवलपमेंट है वो जून 2022 से मई 2023 के बीच में 70 कंट्रीज की इंटरनेट फ्रीडम को यहाँ पे देखा गया है। और इस रिपोर्ट के हिसाब से ये देखा गया है कि जो आपका डिजिटल रिप्रेशन है ये सबसे बड़ा ज्यादा बढ़ा है ईरान के अंदर। ईरान के अंदर सबसे ज्यादा अथॉरिटीज ने इंटरनेट सर्विसेज को बंद किया है, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम को ब्लॉक करवाया है, सर्वेलेंस करवाया है, एंटी गवर्नमेंट जो प्रोटेस्ट हुए चाइना में इनको यहाँ पे दबाया गया है। तो बेसिकली अगर आप देखो तो दुनिया का सबसे गंदा इन्वायरमेंट चाइना के अंदर है। उसके बाद दूसरे नंबर का सबसे गंदा एनवायरनमेंट इस समय पे ऑनलाइन फ्रीडम के मामले में म्यांमार में। पिछले एक साल में सबसे ज्यादा गंदा एनवायरनमेंट कहीं अगर सबसे ज्यादा बढ़ा है तो वो ईरान है। ठीक है, अगर ओवरऑल लोगों को, लोगों ने ऑनलाइन कुछ गड़बड़ किया तो उनके खिलाफ लीगल रिपरकशंस हो सकते हैं। पचपन कंट्रीज में इस प्रकार की एक्टिविटी सुनने को मिली है। ठीक है ना भाई, बहुत सारे इनकम्बेंट लीडर को क्रिमिनलाइज किया गया है हेट स्पीच के लिए, blocked access to independent news sites के लिए, कहीं ना कहीं इंफॉर्मेशन के फ्लो को रोका गया। और ये पूरी दुनिया की बात हो रही है, ये केवल इंडिया की बात नहीं हो रही, पूरी दुनिया में एक्टिविटी देखने को मिल रही है। ठीक है भाई, इंडिया के अंदर बात की जाए तो इंडिया के अंदर भी एआई इनेबल्ड डिजिटल रिप्रेशन हो रहा है। ओवरऑल जो रूलिंग पार्टी है उनके ऊपर ये इल्जाम लगा के बोल रहे हैं कि ये सेंसरशिप कर रहे हैं, ऑटोमेटेड सिस्टम्स को डिप्लॉय करके कंट्री के लीगल फ्रेमवर्क को दबा रहे हैं, आईटी रूल्स जो हैं वो लार्ज सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को दबाते हैं एआई बेस्ड मॉडरेशन टूल्स के बेसिस पे। समझ गए बात को? तो ये सब चीजें यहाँ पे बोली गई। गवर्नमेंट ने जो यूट्यूब और ट्विटर के अगेंस्ट ऑर्डर इशू किया था कि जो मोदी जी का रोल था कम्युनल वायलेंस में, उसकी जो बीबीसी डॉक्यूमेंट्री रिलीज हुई थी, इस पे कोई भी उनका लिंक, जैसे कि क्या होता है कि जो बीबीसी वाली डॉक्यूमेंट्री थी ना जो मोदी जी के ऊपर, उसके रिस्पेक्ट में अगर कोई भी लिंक अगर यूट्यूब या एक्स यानी ट्विटर पे सर्कुलेट हो रहा है तो उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रोक दो। तो किस प्रकार से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के नाम पे फ्री स्पीच को रोका जा रहा है, तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे ओवरऑल इस पर्टिकुलर रिपोर्ट के थ्रू बताई जानी। ऑब्वियसली बात है हमारी करंट रूलिंग सरकार इन रिपोर्ट्स को रिजेक्ट करेगी। अगर आप वन से हंड्रेड में देखो तो यहाँ पे अगर किसी की हंड्रेड है तो उनका हाईएस्ट डिजिटल फ्रीडम है। इंडिया ने पचास स्कोर किया, आइसलैंड नाइन्टी फोर पे नंबर वन पे है हाईएस्ट इंटरनेट डिजिटल फ्रीडम के मामले में।
ठीक है भाई, फिर एक बड़ा इंपॉर्टेंट है आज एल्डरली मेंटल हेल्थ केयर को लेके, लेकिन इससे पहले एक आर्टिकल में high court refuses to entertain PIL to ban dangerous drug. ये छोटी सी न्यूज़ इसको कवर कर लेता हूँ, फिर एल्डरली वाले आर्टिकल पे आऊँगा। भाई दिल्ली हाई कोर्ट ने थर्सडे को डिक्लाइन कर दिया एक पीआईएल एंटरटेन करने में। ये पीआईएल बोल रही थी कि भाई डेंजरस ब्रीड जो है ना, आप कह लो पेट डॉग्स की, पेट डॉग्स के जो बड़े डेंजरस टाइप के कुत्ते होते हैं, जैसे पिट बुल्स होते हैं, टेरियर्स होते हैं, अमेरिकन बुलडॉग्स होते हैं, रॉटवाइलर्स होते हैं, तो ये डेंजरस डॉग्स की ब्रीड्स हैं। इन डेंजरस डॉग्स की ब्रीड्स के रजिस्ट्रेशन को बंद करना शुरू करना चाहिए दिल्ली के अंदर। क्या है कि भाई जो रजिस्ट्रेशन है पेट डॉग्स का वो उनके ओनर्स के द्वारा मैंडेटरी है according to section 399 of the Delhi municipal corporation act. तो ऑब्वियसली बात है, इससे रिलेटेड नियम कानून कौन बना रहा है? दिल्ली की सरकार बना रही है। अब इस नियम कानून के अगेंस्ट कुछ पेटिशनर्स पहुँच गए दिल्ली हाईकोर्ट में। दिल्ली हाईकोर्ट की बेंच बैठी चीफ जस्टिस सतीश चंद्र शर्मा की, जस्टिस संजीव नरूला की। उन्होंने बोला कि भाई आप एक चीज बताओ, अगर आपको इस प्रकार की कोई एक्टिविटी बंद करवानी है तो ये सरकार के एम्बिट के अंदर आती है, ये पॉलिसी सरकार बनाती है, तो आप सरकार के पास जाओ। आप सरकार के पास जा नहीं रहे हो, सरकार की पॉलिसी के अगेंस्ट सीधे कोर्ट में आ रहे हो, तो ये एक गलत ट्रेंड है, आप गलत ट्रेंड सेटअप कर रहे हो। अगर आपको किसी पॉलिसी से प्रॉब्लम है तो आप सरकार के पास जाके बोलिए। अब क्या है, एनिमल राइट्स को लेके काफी बवाल ऑलरेडी मच रहा है आज की डेट में। बहुत सारे एनिमल लवर्स हैं और बहुत सारे एनिमल लवर्स नहीं है। आपने दो तबके देखे होंगे, कुछ लोग बहुत सारे पेट डॉग्स को सपोर्ट करते हैं, स्ट्रीट डॉग्स को सपोर्ट करते हैं, कुछ लोग नहीं करते, उनको नहीं पसंद आता। ठीक है भाई, सबका अपना अपना थॉट प्रोसेस है। अब हुआ यह है कि अगर सरकार ओवरऑल इन डॉग्स के अगेंस्ट हो जाती है और इनके रजिस्ट्रेशन वगैरह में प्रॉब्लम वगैरह करती है तो सरकार के अगेंस्ट एक बैकलैश हो सकता है। तो बेसिकली पीआईएल ये बोल रही है कि भाई आप जो सर्टेन ब्रीड्स हैं, हम सारे कुत्तों की बात नहीं कर रहे हैं, ये सर्टेन ब्रीड्स या कुछ क्रॉस ब्रीड्स हैं डॉग्स की जिनको आप डेंजरस बोला जाता है, उनका लाइसेंस कैंसिल करो, उनको आप एज अ पेट्स नहीं दे सकते, उनका रजिस्ट्रेशन नहीं करा सकते एज अ पेट्स, क्योंकि जब ये कुत्ते ओवरऑल किसी इंसान को काट लें तो उस पर्टिकुलर इंसान को खासा हेल्थ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और उसके खिलाफ अगर आपने लीगल केस भी किया तो डॉग ओनर को एक छोटी सी पेनल्टी में छोड़ दिया जाता है। और तो इसलिए ये जो डेंजरस ब्रीड्स ऑफ डॉग्स हैं इनके रजिस्ट्रेशन को बैंड करना जरूरी है। इनफैक्ट ये dangerous breeds of dogs 12 countries में बैंड है, इनफैक्ट इंडिया में भी कुछ ब्रीड्स बैंड, लेकिन यहाँ पे ओवरऑल इनके रजिस्ट्रेशन की परमिशन दे रखी है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली ने। तो इस पर्टिकुलर रजिस्ट्रेशन की परमिशन को खारिज करवाइए। दिल्ली हाईकोर्ट ने बोला है कि भाई देखिए, अगर आपको ऐसी कुछ प्रॉब्लम है तो आप दिल्ली की सरकार के पास जाओ। ओवरऑल हर चीज के लिए कोर्ट के पास आना ठीक नहीं है, क्योंकि कोर्ट के एम्बिट के अंदर नहीं आता, ये पॉलिसी डिसीजन है, ये सरकार का डिसीजन है। आपके इसके बारे में क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। फिर भाई वर्ल्ड एल्डर्स डे मनाया जाता है 1 अक्टूबर को, मेंटल हेल्थ डे मनाया जाता है 10 अक्टूबर को, और कहीं ना कहीं मेंटल हेल्थ डे बूढ़े लोगों की सेहत के साथ जुड़ी हुई है।
देखिए, इस समय पे जो ओल्डर लोग हैं ग्लोब में वो बहुत हैं और आगे आने वाले समय में बढ़ेंगे। 2022 में ओवरऑल 60 से ऊपर की आबादी पूरी दुनिया में 110 करोड़ है, 13.9 percent of the global population. 2050 तक ये नंबर 2.1 बिलियन 210 करोड़ पहुँच जाएगा पूरी दुनिया का 22 परसेंट, मतलब पूरी आबादी का 22 परसेंट। इंडिया भी पीछे नहीं है। 2022 में इंडिया में 10.5 परसेंट आबादी ओल्डर एडल्ट्स की है, 60 से ज्यादा की है, मतलब 149 मिलियन एडल्ट्स, लगभग 14 करोड़ 90 लाख। और ये फिगर इंडिया में 34 करोड़ 70 लाख हो जाएगा, 347 मिलियन, यानी कि 20.8 percent of the population by 2050। ठीक है ना भाई? तो ऑब्वियस सी बात है आज की डेट में जो ओल्डर लोग हैं वो ऑब्वियस सी बात है अपने एंसेस्टर्स से ज्यादा जी जाते हैं। पहले क्या था, एंसेस्टर्स लोग पहले जल्दी मर जाते थे, भाई जल्दी मर जाते थे तो ओवरऑल ज्यादा लाइफ एक्सपेक्टेंसी थी नहीं। अब लाइफ एक्सपेक्टेंसी ज्यादा है, 60 साल के ऊपर लोग जिंदा रहते हैं। ठीक है, तो I mean healthy ageing और एडल्ट्स की मेंटल हेल्थ ये एक सोसाइटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। और बहुत सारे मिसकंसेप्शन और फियर्स होते हैं एजिंग के बारे में कि एजिंग में मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम हो जाती है, डिप्रेशन है, एंग्जाइटी है, डिमेंशिया है। देखिए, बूढ़ा होना एक नॉर्मल फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है और कन्वीनियंस के लिए हम ये कह सकते हैं कि एजिंग फिजिकल, सोशल और साइकोलॉजिकल तीनों डोमेन्स में होती है। तो हमारे लिए ये रिमेंबर करना इंपॉर्टेंट है कि हर डोमेन एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करे। देखिए, एजिंग के जो फिजिकल एस्पेक्ट्स हैं वो काफी अपरेंट है, आपके बाल सफेद होने लगेंगे, ठीक है ना, आपका मसल मास कम होने लगेगा। लेकिन आज की डेट में एजिंग में अलग-अलग इंडिविजुअल्स अलग-अलग प्रकार से इन्वॉल्व होते हैं। 70 और 80 की एज ग्रुप में जो लोग आते हैं वो अलग-अलग प्रकार से एक्टिव हैं, कुछ ज्यादा एक्टिव है, कुछ कम एक्टिव है, कुछ तो मैराथन फिट एक्टिव एल्डर्स हैं और कुछ लोग क्या हैं कि उनसे बहुत कम उम्र के हैं लेकिन बेड रिडन है, मूव भी नहीं कर पा रहे हैं। तो बेसिकली एजिंग में आपकी बॉडी कैसे रिस्पॉन्ड करेगी आपके जीन्स पे, लाइफस्टाइल पे, एनवायरनमेंट पे, डिजीजेस पे, बहुत सारी चीजों पे डिपेंड करता है। लेकिन कहीं ना कहीं कुछ चीजें भाई ओल्ड एज में कॉमन है, जैसे कि भाई डिपेंडेंसी एक ओल्ड इंसान की अपने बच्चों के ऊपर बढ़ जाती है, सोशल आइसोलेशन बढ़ जाता है, पॉवर्टी, एजिज्म, पेसिमिज्म, निहिलिज्म, ये कहीं ना कहीं सोशल चैलेंजेस जो हमारे एल्डर्स फेस करते हैं। इमोशनल, फिजिकल, सेक्सुअल और फाइनेंशियल अब्यूज भी इनका हो सकता है। और जो परपेट्रेटर्स जो ये अब्यूज करते हैं इनके ऊपर मोस्ट प्रॉब्ली फैमिली मेंबर भी होता है। इनफैक्ट बहुत सारे टाउन्स और सिटीज हैं इंडिया के अंदर जो एल्डर फ्रेंडली नहीं है, पब्लिक बिल्डिंग्स इनएक्सेसिबल है, वहां पे रैंप नहीं है, सिर्फ सीढ़ियां हैं, तो चढ़ के कैसे जाएगा एक बूढ़ा इंसान ऊपर। और अगर रैंप भी है तो वहां पे हैंडरेल नहीं है, पेवमेंट्स नॉन एग्जिस्टेंट है, पेवमेंट्स को पार्किंग के लिए इस्तेमाल किया गया, पब्लिक ट्रांसपोर्ट बहुत ज्यादा लिमिटेड है। तो अगर आप फिजियोलॉजिकल एस्पेक्ट्स की बात करो, जैसे जैसे हम बूढ़े होते हैं तो भाई ये माना जाता है कि एक बूढ़ा इंसान बड़ा वाइज होता है, उसके पास लाइफ की बड़ी अंडरस्टैंडिंग होती है, एक्सपीरियंस होता है, ठीक है ना भाई। अब देखिए, एरिक एरिक्सन साहब ने प्रपोज किया ego integrity versus despair. Human के अंदर जो फाइनल साइकोलॉजिकल डेवलपमेंटल स्टेज होती है ना, वहाँ पे ये बहुत ज्यादा जरूरी होता है कि एक पर्टिकुलर बूढ़ा इंसान ये समझे कि वो अपनी जिंदगी में जितना बेस्ट कर सकता था उसने बेस्ट किया है। क्योंकि बूढ़े एज में ओवरऑल आपका शरीर आपका साथ नहीं देगा, आप उस एफिशिएंसी से या ताकत से या विगर से काम नहीं कर पाओगे जितना आप अपने यंग एज में किया करते थे। तो कहीं ना कहीं ओल्ड एज की लिमिटेशंस को आपको अपने अंदर एक्सेप्ट करना पड़ेगा।
ठीक है ना। अब क्या होता है कि भाई लोग बूढ़े तो शरीर से तो हो जाते हैं, लेकिन साइकोलॉजिकली वो इस बात को एक्सेप्ट नहीं कर पाते। जब वो साइकोलॉजिकली इस बात को एक्सेप्ट नहीं कर पाते तो वो कहीं ना कहीं फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं कि यार मैं अपनी जिंदगी में कुछ कर ही नहीं पाया। और ये फ्रस्ट्रेशन कहीं ना कहीं आपको बुढ़ापे में परेशान कर देगी, क्योंकि बुढ़ापे में आप कहीं ना कहीं अनएक्सपेक्टेटिव हो, आपका शरीर उस लेवल पे काम नहीं कर पा रहा, तो उस समय पे यंग टाइम की तरह आप मेहनत नहीं कर सकते, आपका समय निकल चुका है। और ये बात आपको मानना पड़ेगी, आपको अपने दिमाग में कहीं ना कहीं सेटिस्फाई होना पड़ेगा। और उस समय पर अगर आप दिमाग में सेटिस्फाइड नहीं हो तो आप डिप्रेशन में चले जाओगे, और इसके लिए मेंटल इलनेस हो जाती है बूढ़े लोगों को। पंद्रह परसेंट जो हमारे एल्डर्स हैं, लगभग दो करोड़ बीस लाख, उनको सीरियस मेंटल इलनेस है इंडिया के अंदर। अगर आप देखो एक कंटेक्स्ट प्रोवाइड किया जाए तो अगर इंडिया के सारे बूढ़े लोगों को अकोमोडेट करना हो दो करोड़ बीस लाख लोगों में से पंद्रह परसेंट एल्डर्स को, मतलब दो करोड़ बीस लाख एल्डर्स को इंडिया के अंदर अगर अकोमोडेट करना हो तो चेन्नई जैसे दो शहरों की जरूरत पड़ेगी। इनको कुछ कॉमन मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम होती है जैसे depression, anxiety, substance use disorder, dementia. अब क्या है कि जब बूढ़े लोगों को मेंटल इलनेस होती है वो अक्सर का ट्रीटमेंट नहीं लेते, ट्रीटमेंट गैप स्टैगरिंग है। नब्बे परसेंट बूढ़े लोगों को जिनको मेंटल प्रॉब्लम है ट्रीटमेंट ही नहीं मिलता। और कई बार तो हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स भी इनकी प्रॉब्लम्स के प्रति उजागर नहीं, जैसे किसी बूढ़े इंसान को डेमेंशिया है तो यहाँ पे ट्रीटमेंट करता ही नहीं है। अब देखिए बात यह है कि ट्रीटमेंट और क्योर में फर्क है। हो सकता है डेमेंशिया एक बूढ़े इंसान में क्योर ना हो, बट उसके ट्रीटमेंट के थ्रू आपके सिम्टम्स को आप कम कर सकते हो। तो बेसिकली पैसिमिस्टिक अप्रोच नहीं लेनी है आपको हेल्थ प्रॉब्लम्स एल्डर्स में। फैमिलीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, इनफैक्ट हमारी एज अ सोसाइटी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अपने बूढ़ों का ध्यान रखें। अगर उनको न्यूरो जनरेटिव कंडीशन है डेमेंशिया जैसी, तो उनकी सफरिंग को तो कम करने की कोशिश करें, उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को बढ़ाने की कोशिश करें। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, अगर आप उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को नहीं बढ़ाओगे और वो बीमार हैं तो भैया एजिंग और मेंटल इलनेस के साथ साथ उनको सोसाइटी में स्टिग्मा भी झेलना पड़ेगा। और अगर उनके पास पैसे नहीं है, पॉवर्टी है, lack of access to services है, उनके हालात और ज्यादा खराब हो जाएंगे और ये बिल्कुल भी सही नहीं है। तो इसके लिए देखिए इन चैलेंजेस को एड्रेस करने के लिए इंडिया के अंदर वैसे बहुत सारे इंटरवेंशंस किए हैं, जैसे साइको सोशल ट्रीटमेंट शुरू हुए हैं, डे सेंटर्स हैं, पर्टिकुलर मेडिसिन लेके आई गई हैं, लेकिन ये सब सिटीज़ में अवेलेबल है, गाँव वगैरह में अवेलेबल नहीं है। तो रूरल कम्युनिटीज में मदद के लिए स्कार्फ सिजोफ्रीनिया रिसर्च फाउंडेशन ने पार्टनर किया है अजीम प्रेमजी फाउंडेशन के साथ, ताकि एल्डर मेंटल हेल्थ के बारे में अवेयरनेस फैलाई जा सके रूरल इलाकों में, तमिलनाडु के अंदर। ठीक है भाई, तो ये सब चीज़ें, तो जो वॉलंटियर्स हैं इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के अंदर वो मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स के बारे में बूढ़ों को बताते हैं, उनकी फैमिली के बारे में बताते हैं, कैसे उनकी मदद की जा सकती है उनके बारे में बताते हैं। डिस्ट्रिक्ट मेंटल हेल्थ प्रोग्राम के अंदर वो कैसे मदद ले सकते हैं सरकार में, इसके बारे में बताते हैं। तो जो इंडियन ट्रेडिशन है जॉइंट फैमिली का, इसके बहुत एडवांटेजेस हैं, क्योंकि जॉइंट फैमिली की ट्रेडिशन में जो बच्चे होते हैं वो अपने माँ बाप का ध्यान रखते हैं, मल्टी जनरेशनल इंटरेक्शन होता है, बॉन्ड होता है जॉइंट फैमिलीज में, एसेंशियल केयर दी जाती है चिल्ड्रन और यंग एडल्ट्स को, फेस्टिवल्स और रिचुअल्स को इनकरेज किया जाता है एल्डर्स के सोशलाइजेशन के लिए, कोलम और रंगोली ड्रॉ की जाती है कॉम्प्लेक्स कॉग्निटिव स्टाइल्स के थ्रू, मतलब ये बूढ़े ड्रॉ करते हैं ताकि ओवरऑल इनका दिमाग है ना, उसका जो पोटेंशियल प्रोएक्टिवनेस है वो हम लोग यहाँ पे बना के रख पाए। तो ये सब बातें ओवरऑल बताई गई हैं इंडिविजुअल लेवल पे, फैमिली लेवल पे, सोशल लेवल पे, सिविल सोसाइटी के लेवल पे बूढ़ों को सपोर्ट करने की बातें यहाँ पे कही जा रही। साथ साथ सिटी और टाउन प्लानर्स को भी यहाँ पे ध्यान रखना चाहिए कि वो टाउन प्लानिंग में एल्डरली फ्रेंडली डिजाइन को बना के रखें ताकि उनकी मोबिलिटी यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज ना हो, उनकी डिपेंडेंसी यहाँ पे कम हो। बहुत सारे रिटायरमेंट होम और एल्डर केयर में फैसिलिटी लाने की जरूरत है, एक एक्सीलेंट केयर और फैंटास्टिक अपॉर्चुनिटी देने की जरूरत है, क्योंकि जो सोशल डिसएडवांटेज है इन बूढ़े लोगों के पास, उसको कहीं ना कहीं हम सॉर्ट आउट कर सकें। तो ये था आज का एनालिसिस दोस्तों। आई होप आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देखिए जाएगा, इंस्टाग्राम फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों से लेक्चर शेयर करें, चाहे तो मेंटरशिप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। Good bye friends.